Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Olectra Greentech limited की ओर से सितंबर क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुके हैं जो कि हम लोग कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, पहले हम लोग कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेंगे। लैक्स में नंबर्स है। इनकम है 310 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 217 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 183 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 285 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 190 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 172.5 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year दोनों के एक्सपेंसेस भी इंक्रीज किया है, जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है कंपनी का 26.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 25.2 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 11 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट है, अगर देखा जाए तो 18.5 करोड़ का नेट प्रॉफिट है, पिछले क्वार्टर में 18 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 7.4 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। ईपीएस 2.2 रुपीज़ का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एज इट इज़ सेम है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज करती हुई नजर आ रही है। वहीं सेगमेंट वाइज रेवेन्यू की बात करें तो insulator division, e bus division, e truck division, इन तीनों से रेवेन्यू जनरेट कर रहा है। बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ है क्योंकि इनकम और प्रॉफिट दोनों में तेजी देखने को मिला है। वहीं अगर हम स्टैंडअलोन रिजल्ट्स को कवर करेंगे तो इनकम है 301 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 207.5 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 219 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 273 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 182.6 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 204 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year के एक्सपेंसेस भी इंक्रीज किया है, जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 28 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 24.8 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 14.6 करोड़ का नेट ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 20.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 18.6 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 11 करोड़ का नेट प्रॉफिट है, जो कि quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। ईपीएस 2.56 रुपीज़ का quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। तो गाइस, ओवरऑल कंपनी का स्टैंड अलोन है या कंसोलिडेटेड, बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया क्योंकि कंपनी का इनकम प्रॉफिट दोनों में इंक्रीज किया है, जिसको मार्केट पॉजिटिव मिलेगा और इसके शेयर्स में मंडे के दिन तेजी देखने को मिल सकती है। तो अब हम लोग वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.